मैं अफसरखान कार्परेटर बेगंपुरा कॉंग्रेस और अंगाबाद मैं शूटिंग में वेस्ट था, मैं शूटिंग कर रहा था लेकिन मैंने अभी अभी M.I.N. के कार्परेटर कॉप मेंबर का इक वीडियो देखा उसने बोल रहा है के MP को धमकी दिया हूँ 307 दाखल करना चाहिए MP DJ दाखल करना चाहिए और इनको हरसल जेल बेदना चाहिए और इनका पुराना रिकार्ट देखो अरे काउप मेंबर M.I.N. को यह नहीं मालूम कि किसको काउप मेंबर बनाना चाहिए तो तेरे अब्बका रिकार्ट देख जो मटका किंग थे कुम खुर्रम अली हाश्मी, जाकिर अली हाश्मी, जो मटका किंग है, और टॉनाल पे जित्ते भी चरस गांजे के धंदे चलते हैं, सारे तेरे रिष्चेदारों के तेरे चलते हैं, तू अपने आपको दे, 307 किस पे लगता, जेल किसको भेजा जाता, य दूम करना, किसकी गार्या तोड़ना, यह एमाइम का काम है, कॉंग्रेस पार्टी का नहीं, यह एमाइम वाले करते हैं, और जेल तुमको भेजना चाहिए, जैसे तुमारे अबबा मीसा में गए ते, तुमारे चचरा मीसा में गए ते, जाकिर अलीर, हाश्मी, मरूम, और चरस गार्यों के धंदे तुमारे हैं, और एक आडियो भी मैंने सुना है, किसीने कहा है, कि मेरे से टिकेट लिया, तो रमजान का महना है, रोजा है, मैं न कभी टिकेट बेचा, न बेचूंगा, रा सवाल, मेरे भाई मरूम की बात उसने किया, और मुझे सफेद बिनाने क बात किया, अरे आडियो क्या वेज़रा, तेरे आडियो का तो मैं निकालूंगा, अगर तेरे में दम है, मुझे सफेद कफन पिनाने की, तो सामने आके बोल, मेरे घर पर आके बोल, मेरे शेहर में आके बोल, मेरे महले में आकर बोल, तू तो मेरे कुछ सफेद कफन नहीं तेरे में दम नहीं है क्योंकि तू तेरे बाप की अउलाद नहीं है तू बाजवाले के अउलाद हूंगा इसलिए आडियो के जरीये बुलना कि मुझे सफ़ेद बिनाएंगा सफ़ेद बिनाना अल्ला के हाप में सफ़ेद कफन किसको बिनाना किसको नहीं बिनाना और इन्शालला अगर तेरे में दम है तो तु सामने आके बोल कौन किसको सफ़ेद कफन बिनाता है ये वक्त और सबें बताएंगा और अफसर खान इतना शक्षम है कि अफसर खान की मौत कोई इमाइम वाले या तेरे हाथ में नहीं है मौत अल्ला ताला के हाथ में और अफसर खान सिप अल्ला ताला से डरता ना पुरे इमाइम से डरता ना इमाइम पार्टी से डरता ना तुमारे जैसे गुंडों से डरता ना मटका किंग से डरता ना और किसी से डरता और मेरी पॉलिस कमिशनर साथ से अद्वन गुजारिश है कि जिसने ये वीडियो जारी किया उसके खिलाब गुरा दाखर किया जाए उनका पुराना रिकॉर्ड देखा जाए उनकी पुराना रिकॉर्ड निकाल कर काईदेशन जो कारवाई होती जो मुझे पर इद्लान लगा रहे इनके उपर कारवाई की जाए और इनके बाप जैसे हसुल जेल में थे 395 में भी थे अनेक गुने इन्होंने जोपर पट्टी में पूरा दंगल किया हुआ इनके चाचे ने इनके बाप ने उसमें भी अंदर थे पुरे दलिट लोगों को मारा है और आज ये पुराने रिकार्ट की बात कर रहे है खुद अपना पुराना रिकार्ट देखो अपने बाप का पुराना रिकार्ट देखो अपने चचा का पुराना रिकार्ट देखो और उसके बाद किसी पे उंगली उठाओ ना अफसर खान का पुराना कोई रिकार्ड है ना अफसर खान ने कभी नमर दों का धना किया है ना इंशालला करेगा अल्ला आफिस खुदा आफिस